नमस्कार साथियों, KhushJivan के यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। इस वीडियो में हम बात करेंगे सिंह राशि का अगस्त 2024 का राशिफल कैसा रहने वाला है। सबसे पहले बात करेंगे आपकी आर्थिक स्थिति को लेके। धन को लेकर महीने का शुरू का सप्ताह अच्छा है। इस माह में आपका धन कहीं फंस सकता है, सावधान रहें। शेयर बाजार में धन निवेश कर रहे हैं तो बहुत सोच समझ कर करें। इस माह में अपने धन को बचा कर रखें, आपके लिए ठीक रहेगा आगे के लिए। किसी को अत्यधिक मात्रा में धन उधार ना दें। महीने के अंत में आपके खर्चे बढ़ सकते हैं इस महीने के अंदर। आगे बात करते हैं आपके व्यवसाय और करियर को लेकर कैसा रहेगा महीना। कारोबार इस माह सामान्य रहने वाला है। 25 अगस्त के बाद बिजनेस में अचानक से धन में वृद्धि हो सकती है। नया व्यापार शुरू करने से पहले सारी जानकारी जुटा लें, आपके लिए ठीक रहेगा। जो लोग प्रॉपर्टी का काम करते हैं उनके लिए महीना सामान्य रहने वाला है। महीने के मध्य में आपके कार्य थोड़े धीरे हो सकते हैं, जो कार्य की गति है वो थोड़ी सी बीच में महीने में धीमी पड़ जाएगी। करियर में अच्छी सफलता इस महीने के अंदर मिल सकती है। ऑफिस में आपके कार्य की तारीफ होगी और आपको कोई गिफ्ट वगैरह भी मिल सकता है। नौकरी में अच्छा प्रमोशन होने के योग इस माह में दिखाई दे रहे हैं। बात करते हैं शिक्षा को लेकर। छात्रों के लिए महीना बहुत ही अच्छा रहने वाला है। कोई बड़ी सफलता इस माह के अंदर मिल सकती है। छात्रों को प्रतियोगिता परीक्षा में भाग्य का अच्छा साथ मिलेगा इस महीने के अंदर। किसी नए कोर्स में प्रवेश लेना चाहते हैं तो इस माह में ले सकते हैं। बात करते हैं पारिवारिक स्थिति को लेकर। इस माह में आप अपने काम की वजह से समाज में प्रसिद्ध हो सकते हैं। इस महीने परिवार में कोई बड़ी चीज़ खरीद के भी ला सकते हैं, जैसे कि कोई वाहन वगैरह या फिर कोई इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम भी इस माह में खरीद सकते हैं। किसी इच्छा की पूर्ति होने पर आप परिवार में कोई धार्मिक कार्यक्रम कर सकते हैं। परिवार में महिलाएं अपने सम्मान को लेकर ध्यान रखें। परिवार में बड़े लोगों को कड़वी बात नहीं कहें, नहीं तो आपके रिश्ते में कड़वाहट आ सकती है। बात करते हैं आपके वैवाहिक जीवन और प्रेम जीवन को लेकर। वैवाहिक जीवन में छोटी-छोटी बात को लेकर लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, सावधान रहें। शादीशुदा जातकों को पुराने मामले भी इस माह में परेशान कर सकते हैं। नवविवाहित व्यक्तियों को संतान की प्राप्ति इस माह में हो सकती है। शादीशुदा जातकों को ससुराल ससुराल पक्ष से कुछ तनाव मिल सकता है। प्रेमियों के लिए महीना थोड़ा कमज़ोर रहने वाला है। जो लोग अभी तक अकेले थे उनके नए संबंध इस माह के अंदर बन सकते हैं। आगे बात करते हैं स्वास्थ्य को लेकर। महीने के शुरू में आपको सेहत को लेकर सावधान रहना होगा। बाकी का जो पीछे का महीना है वो ठीक है सेहत को लेकर। महिलाएं अपनी सेहत को लेकर इस माह में अधिक सावधान रहें, अचानक से सेहत खराब हो सकती है। जिन लोगों को खून की कमी है वह समय-समय पर खून का चेकअप कराते रहें। जिन लोगों को आंखों की बीमारी है उन लोगों को इस माह में सावधान रहने की ज़रूरत है।
बात करते हैं यात्रा को लेकर। यात्रा में अपनी सेहत का ध्यान रखें। जब भी आप यात्रा कर रहे हैं तो गोली दवाई को साथ लेके चलें, जो भी आपके चल रही है डॉक्टर के द्वारा या फिर छोटे मोटी जो गोली दवाएँ हैं उसको लेके चलें। जो लोग बहुत दिनों से विदेश जाने की सोच रहे थे उनको अचानक से जाने का मौका मिल सकता है इस माह के अंदर। यात्रा के दौरान किसी अजनबी व्यक्ति से खाने की वस्तु ना लें, सावधानी बरतें। यात्रा के दौरान कोई महत्वपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो सकती है। वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं, आपके लिए ठीक रहेगा। अंत में बात करते हैं कि जो पूरा महीना वो कैसा गुजरेगा आपका लगभग। भाग्य आपका इस महीने बहुत अच्छा रहने वाला है। धन को लेकर महीने की शुरुआत का सप्ताह बहुत ठीक है। कारोबार इस महीने में सामान्य रहेगा। करियर में कोई बड़ी सफलता इस महीने में मिल सकती है। छात्रों के लिए भी ये महीना बहुत अच्छा है, पढ़ाई में अच्छा मन लगेगा। परिवार में कोई बड़ी चीज़ खरीद सकते हैं आप। वैवाहिक जीवन में छोटी छोटी बातों को लेकर लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, तो इस बात का ध्यान रखें। छोटी मोटी बातों को इग्नोर करें, नहीं तो बात आगे बढ़ सकती है। प्रेमियों के लिए भी ये महीना थोड़ा बहुत कमज़ोर है, तो बातचीत को लेकर थोड़ा सावधानी बरतें अपने प्रेमी से। महीने के शुरू में आपको सेहत को लेकर सावधान रहना होगा और यात्रा के दौरान आपको कोई महत्वपूर्ण जानकारी इस महीने में मिल सकती है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो सबसे पहले इसको लाइक करें और हमारे KhushJivan के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सारे वीडियो आपको मिलते रहें। और अगर आप अपने फ़ोन में रोज़ का राशिफल देखना चाहते हैं तो हमारे KhushJivan की राशिफल को आप डाउनलोड कर सकते हैं ऐप को, और देख सकते हैं रोज़ का राशिफल अपने फ़ोन पे। थैंक यू, धन्यवाद। खुश रहें और सुरक्षित रहें।